हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल आप सभी लोगों के, होप आप सभी ठीक होंगे। तो पिछले backend mastery with Node.js की सीरीज के अंदर हमने रिस्पॉन्स का एक स्ट्रक्चर बनाया था और एरर को हैंडल करने के लिए एक ग्लोबल एरर हैंडलर भी बनाया था और उसके बारे में मैंने आपको डिटेल्स भी बताई थी काफी सारी। और आपको ये भी कहा था कि जो जो मैंने इसके अंदर करा है वो आप अपने ब्लॉग प्रोजेक्ट के अंदर भी प्रैक्टिस करो करके, मतलब कि आप उसके अंदर जो एपीआई रिस्पॉन्स का स्ट्रक्चर है वो लगाओ, एपीआई एरर का स्ट्रक्चर है वो लगाओ और ग्लोबल एरर हैंडलिंग का भी लगाओ। तो होप आपने लगा लिया होगा। मैं तो अभी नहीं लगवाने वाला आपसे, क्योंकि मैं तो आगे के कंसेप्ट सिखाऊंगा आपको। Node.js कंप्लीट भी तो करानी है ताकि हम अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बना सकें और जो हमने ये प्रोजेक्ट बनाए हैं इनको और अच्छे लेवल पे भी तो लेके जाना है। तो आज की जो वीडियो होने वाली है गाइस वो होने वाली है ओथ पर, कि भी ऑथेंटिकेशन सिस्टम काम कैसे करता है, और cookies पर कि cookies क्या होती हैं। आपने सुना होगा ना ब्राउजर में cookies एक्सेप्ट कर लो, cookies रीड करना चाहते हैं, ये cookies वो cookies है ना, ये खाने वाली cookies होती है, वही वही उन्हीं की बात करूंगा मैं, खाने वाली cookies की, ठीक है। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। वेलकम बैक गाइस आप सभी लोगों का एक और ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में हम ओथ और cookies के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं ऑथेंटिकेशन की, है ना। ऑथेंटिकेशन के बारे में बात करेंगे फिर cookies पर आएंगे। ओके, तो ऑथेंटिकेशन से आप क्या समझते हो? ऑथेंटिकेशन किसी को वेरीफाई करना कि तू अपना है या नहीं है, ठीक है, कि तू अपना है या पराया तो नहीं है, और तू अपना है तो तेरे पास अपनी ही डिटेल है ना, किसी और की डिटेल लेके तो नहीं आ गया तू, समझ रहे हो। मतलब मान लो जैसे आप फेसबुक पे लॉगिन करते हो, ठीक है, तो फेसबुक पे जब आप लॉगिन करते हो तो आपके पास आपकी डिटेल होनी चाहिए, आपकी ईमेल आईडी और आपका पासवर्ड। इन्हीं से आप अपनी फेसबुक अकाउंट पे लॉगिन कर सकते हो। क्या कर सकते हो? लॉगिन कर सकते हो। सिर्फ फेसबुक की बात नहीं कर रहा मैं, जितनी भी जगह आप लॉगिन कर सकते हो तो वहीं पर आपको अपनी डिटेल्स की जरूरत पड़ती है। अगर आप किसी और की डिटेल भर दोगे और वो अगर डिटेल सही भर दी ना आपने, तो वे तो चेक कर नहीं सकते कि भाई बंदा गलत है पर डिटेल सही है, तो वे तो डिटेल देखते हैं, हाँ जी डिटेल ओके है तो लो ये लो आप सारी चीज एक्सेस कर लो, ठीक है। तो ये लॉगिन सिस्टम काम कैसे करता है, मतलब कैसे पता चलता है हमारे ब्राउजर को कि हम लॉगिन है, कैसे पता चलता है उस ऐप को कि हम लॉगिन है। कुछ तो जरिया होगा ना, कुछ तो वे देखते होंगे ना कि लॉगिन सिस्टम कैसे पता चलेगा। क्योंकि अब आप जब तक आप इस फील्ड में नहीं थे तो आप सोचते थे कि लॉगिन कर ले तो मतलब कि हमारा अकाउंट खुल चुका है, है ना। लेकिन वो अकाउंट खुलता नहीं है, सच बता रहा हूं मैं, वो अकाउंट उकाउंट कुछ नहीं खुलता वहां पर। लॉगिन का सिस्टम रियलिटी में क्या काम करता है, बस वो आपकी डिटेल लेके आता है बैक एंड से, एक एपीआई कॉल करता है कि भाई यूजर की डिटेल दे दो इस यूजर की, और वो डिटेल आपको फ्रंट एंड पे शो हो जाती है। कोई आपका अकाउंट अलग से ओपन नहीं हुआ है, ऐसा कुछ होता भी नहीं है। बस हमारा जो व्यू है ना वो ऐसा लगता है हमको कि भाई पूरा का पूरा अकाउंट खुल गया हमारा, है ना। तो वहां पर हमको पोस्ट भी दिखती हैं, वो पोस्ट हम सोचते हैं कि भाई देखो हमारे अकाउंट में जितने हमारे फ्रेंड्स हैं ना उसके अंदर ये ये पोस्ट हो रही है, लेकिन रियलिटी में हो क्या रहा है, उन पोस्ट के लिए एक अलग से जो वे पोस्ट शो हो रही है आपको फेसबुक पे, ट्विटर पे, तो वो क्या हो रहा है, उनके लिए एक अलग से रिक्वेस्ट जा रही है कि भाई इस यूजर के जितने भी फ्रेंड्स हैं ना उनकी पोस्ट ला दो और उनको रैंडमली शफल करके वहां पर शो कर दो, ठीक है। पर हमको क्या फील हो रहा है, हमने अपना अकाउंट खोला है और अपने अकाउंट में हम अपनी पोस्ट्स देख पा रहे हैं, है ना। यही फील होता है ना आपको? तो बस वही तो फील करवाना है आपको कि अब मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि बैक एंड में चलता क्या है। लॉगिन का सिस्टम बताओ एक बार, मेरे को कमेंट करके बताओ कि लॉगिन का सिस्टम से आप क्या समझते हो कि भी लॉगिन कैसे काम करता है, आपको क्या लगता है कि लॉगिन काम कैसे कर रहा है इंटरनली, फिर मैं आपको बताऊंगा। हाँ, कमेंट जरूर करो, देखो इंटरेक्शन जब तक करोगे ना तो आपका माइंड भी एक्टिव रहेगा। हाँ, कुछ पूछा है जवाब दो, उससे आप जल्दी से प्रोग्रेस कर पाओगे। हाँ, एक्टिव रखना जरूरी है अपने माइंड को। तो अब मैं बताता हूँ आपको। अभी मान के चलो एक ऑफिस है, क्या है ये? एक ऑफिस है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ा एक ऑफिस है जिसके अंदर आपको एंट्री नहीं मिलती इजीली, ठीक है। लेकिन आपने क्या किया, कहीं पर अपनी सिफारिश चलाई और इस ऑफिस का एक कार्ड बनवा लिया। क्या बनवा लिया? कार्ड, एक कार्ड बनवा लिया और वो मान लो ऐसा पीले रंग का कार्ड है, ठीक है। काम करते हैं यहाँ से बना लेते हैं कार्ड, एक ऐसा कार्ड बनवा लिया। इस कार्ड के अंदर पता क्या है, इस कार्ड के अंदर आपका आईडी नंबर लिख दिया 59। क्या लिख दिया? 59। और उन्होंने अपने डेटाबेस में अपने एक रजिस्टर है ना जो उनके पास, उसके अंदर बहुत सारे नंबर सेव है, ठीक है। क्या है उसके अंदर बहुत सारे नंबर क्या है, सेव है, जैसे कि 12 है, ठीक है, 59 है और 60 है, ऐसे बहुत सारे नंबर सेव है, ठीक है। तो जब भी आप ये टिकट लेके अपना ये जो कार्ड है ये लेके, इसको लेके, एक सेकेंड, इसको लेके जब भी आप इसके अंदर जाओगे ना, तो ये क्या करेगा, आपकी टिकट है ना जो, उस पर देखेगा कि आपका नंबर कौन सा है, ठीक है। आपका 59 नंबर है मान लो, तो वो चेक करके आएगा कि भाई 59 ही, 59 क्या हमारे डेटाबेस में है या बंदा ऐसा ही कुछ भी लिख के ले आया, ठीक है। हाँ, अगर 59 जो डेटाबेस है या जो रजिस्टर है जिसमें वे लिखते हैं उसमें मिला, ठीक है, तो वो आपको एंट्री दे देगा अंदर जाने की, ठीक है। आप इसको ये भी मान सकते हो, या फिर आप एक चीज तरीके से कह सकते हो, जब आप पार्किंग लगाते हो, जब आप कहीं सिनेमा हॉल में या फिर किसी मॉल में जाते हो या फिर किसी हॉस्पिटल में भी जाते हो ना, तो वहाँ पार्किंग का होता है स्लॉट, है ना। तो जब आप पार्किंग करते हो ना किसी भी गाड़ी को, बाइक को, तो वहां पर वे आपको नंबर देते हैं कि आप ये नंबर नोट कर लो और जब आप वापस आओ ना हमको ये नंबर बता देना। जैसे 22 नंबर दे दिया, 59 दे दिया, तो जब आप वापस आते हो तो उनको बताते हो कि भाई मेरा 59 नंबर है, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, अपना रजिस्टर खोलते हैं, उसमें ढूंढते हैं 59 नंबर पे कोई गाड़ी है, और गाड़ी है तो कौन से नंबर की गाड़ी है, उसका जो नंबर है ना गाड़ी का वो भी वहां लिखा होता है। तो जब आप निकालते हो तो वो सेम नंबर होना चाहिए, तब वो आपको निकाल ले देंगे कि ले जाओ आप, है ना। तो ऐसा ही कुछ सिस्टम वे करके देते हैं ताकि आप इजीली अपनी गाड़ी को ढूंढ पाओ एक तो, और उसको निकाल पाओ, और उनको भी पता लगता रहे हाँ वही बंदा आया है जिसने हमसे नंबर लिया था, ठीक है। और अगर किसी और बंदे को भेजते हैं ताकि वो बंदा भी उसी नंबर को बता के वो गाड़ी लेके जा सके। समझ आ गया? बस इतना ही है इसका कंसेप्ट। तो आपके पास क्या है, आपके पास एक ऐसी वैल्यू होनी चाहिए जो आप बैक एंड में भी रखोगे और जो आप फ्रंट एंड में भी रखोगे, एक यूजर के पास भी होगी और आपके पास भी होगी। जब वे दोनों के दोनों मैच करेंगी तब आप उसको एक्सेस दोगे बैकएंड की, तब आप उसको अपने डेटा की एक्सेस दोगे। तो यही सिस्टम होता है जब भी आप लॉगिन करते हो तो रियलिटी में क्या होता है, जब आप लॉगिन करते हो ना, जैसे मान लो ये क्लाइंट है, ठीक है, इसका एक कंप्यूटर है, क्या है इसका कंप्यूटर, और इसने गूगल पर लॉगिन करा, क्या करा, गूगल पर लॉगिन करा। तो गूगल ने क्या किया, अपने सर्वर पर, जो इसका सर्वर है ना, वहां पर रिक्वेस्ट करी, भाई पहले तो जो ईमेल भेजी है और जो पासवर्ड ईमेल भेजी है उससे चेक करो कि क्या कोई अकाउंट उससे डेटाबेस में एग्जिस्ट करता है नहीं करता है। अगर एग्जिस्ट करता है तो ये जो पासवर्ड भेजा है ना, पासवर्ड, उसको चेक करो क्या वे दोनों पासवर्ड मैच है, जो डेटाबेस में पासवर्ड है और जो इसने पासवर्ड भेजा है यूजर ने, क्या वो आपस में मैच करते हैं। अगर करते हैं तो ये यहां पर एक टोकन जनरेट करेगा। क्या जनरेट करेगा, एक टोकन जनरेट करेगा, X Y Z dot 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 four nine, कुछ भी मान लो, बहुत बड़ा टोकन जनरेट होता है। और ये टोकन जो है गूगल अपने पास भी सेव करता है और तुम्हारे पास भी सेव करता है, ठीक है, तुम्हारे पास भी भेज देता है जब आप लॉग इन करते हो तो। और जो ये टोकन है ये ब्राउजर के अंदर जो, जो फ्रंट एंड है, गूगल की जो वेबसाइट है ना, वहां पर फ्रंट एंड के अंदर कोडिंग कर रखी होती है, प्रोग्रामिंग कर रखी होती है। जैसे ये टोकन आएगा हम उसको लोकल स्टोरेज में, सेशन स्टोरेज में, कहीं पर भी सेव करके रख लेंगे, कहीं पर भी सेव करके रख लेंगे। हाँ जी, वो आप देख भी सकते हो जाके, ठीक है। तो ये टोकन वो भेजते हैं स्पेशल, ओके। तो इसी टोकन से जब आप दोबारा गूगल को खोलते हो तो ये ऑटोमेटिकली जब भी कोई रिक्वेस्ट करता है ना, गेट पोस्ट वगैरह, ऑटोमेटिकली ये उस टोकन को साथ भेजता है ताकि गूगल वेरीफाई कर सके, दोनों टोकन्स को मैच कर सके। हाँ जी, तुम्हारा टोकन और ये टोकन मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो तुम लॉग आउट कर दिए जाओगे, और अगर मैच कर रहा है तो आपको डिटेल्स भेज दी जाएंगी आपके अकाउंट की, ठीक है। तो ऐसे काम होता है, पहले भी ऐसे होता था और अब थोड़ा सा स्ट्रक्चर और चेंज हो गया है, ठीक है। अब कैसे हो गया कि भाई आपको क्या करना पड़ रहा है, आपको इस टोकन को अपने पास भी सेव करना पड़ रहा है अपने डेटाबेस में, जिसमें आपकी भी स्टोरेज यूज हो रही है, ठीक है, और आपको क्लाइंट के पास भी सेव करना पड़ रहा है। इससे अच्छा अब क्या यूज होते हैं, अब बड़े टोकन यूज होते हैं। किस टाइप के, जैसे JWT। JWT भी एक अच्छा टोकन है, इसकी फुल फॉर्म है JSON Web Token, ठीक है। अब ये JSON Web Token क्यों है, है तो ये वेब टोकन है, तो ये टोकन ही, ये वेब का टोकन है, ठीक है। और जरूरी नहीं है कि आप इसको वेब में यूज करो, आप इसको कहीं पर भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो JSON का मतलब है कि इस टोकन के अंदर ना आप डेटा भी स्टोर कर सकते हो अपना, क्या डेटा भी स्टोर कर सकते हो। हाँ जी, अब आपको पूरी की पूरी डिटेल भेजनी नहीं पड़ेगी। देखो बताता हूँ कैसे। ये जो JWT token होता है ना, इसके तीन फेज होते हैं, तीन इसके अंदर कैरेक्टर्स की स्ट्रिंग होती है, एक स्ट्रिंग, फिर डॉट, फिर दूसरी स्ट्रिंग और फिर डॉट, फिर तीसरी स्ट्रिंग, ठीक है। तो जो पहली स्ट्रिंग होती है ना, पहली स्ट्रिंग, उसमें तो होती है आपकी एक एल्गो से एक की बनाई हुई, ठीक है, एल्गो से एक की बनाई हुई, कोई भी एल्गो से, जैसे कि सा टू फिफ्टी सिक्स है या फिर और भी बहुत सारी एल्गोरिदम्स अवेलेबल हैं की बनाने की, तो उससे एक की यहाँ पर अवेलेबल होती है, ठीक है। ये JWT की खुद की साइंड की होती है, ठीक है, चेंज तो आप किसी को नहीं कर सकते, ठीक है। बीच में होती है आपकी एक ऐसी की, एक ऐसी की होती है बीच में, एक ऐसी स्ट्रिंग, जो की बोल रहा हूं ना मैं, की का मतलब है एक ऐसी स्ट्रिंग होती है जो जब आप डिकोड करोगे ना, जब आप वापस से इसको, इस पूरी स्ट्रिंग को डिकोड करोगे तो उसमें से आपका डेटा निकल के आएगा JSON फॉर्मेट में, मतलब कि JSON ऑब्जेक्ट में, जो कि आपको पता ही है क्या होता है, ठीक है, की एंड वैल्यू पेयर्स, उसमें आपका डेटा भी निकल आएगा। मान लो कोई आईडी है आपकी, ठीक है, जीरो वन टू नेम आपका कुछ भी, जैसे कि डेथ, ठीक है, तो ये आपके निकल आएंगे इस की से, बीच वाली की से। तो बीच वाली की में क्या होता है, डेटा होता है, ठीक है। और लास्ट वाली की होती है, ये होती है सीक्रेट। क्या होती है, सीक्रेट, जिससे हम चेक करते हैं, हाँ जी, जिससे हम चेक करते हैं क्या यूजर ने जो की भेजी है वो हमारी ही है या किसी और सर्वर की या किसी अपनी फेक बना के भेज दी। तो ये जो लास्ट वाली की है ना, इससे हम चेक करते हैं कि वो हमारा ही यूजर है या किसी और जगह का यूजर है, ठीक है। तो ये वाली की होती है सबसे यूनिक और सबसे मेन चीज, ठीक है। अब देखो इसका मैं एक बार एग्जांपल दूं, इसमें किस तरीके से इन्वॉल्वमेंट की गई। अब यहाँ पे पहले कैसे चेक करते थे कि जो आपने नंबर भेजा वो अपने डेटाबेस में चेक करते थे कि क्या वही नंबर हमारे पास भी है, अगर है तो एक्सेस दे दो। तो इन्होंने क्या किया, अपने पास स्टोर करना बंद कर दिया, बल्कि अपने पास स्टोर करना बंद कर दिया, जो कार्ड बनाया ना इन्होंने, उस कार्ड पे एक स्टैंप लगा दिया। क्या लगा दिया, एक, एक स्टैंप लगा दिया जो कि सिर्फ और सिर्फ इस ऑफिस का ही है, सिर्फ इस ऑफिस का ही स्टैंप है, ठीक है। और उसके अंदर नंबर लिख दिया 59। अब क्या हुआ, ये जो कार्ड है, ये कार्ड देख के ऑफिस वाले पहले स्टैंप को वेरीफाई कर लेंगे, हाँ ये स्टैंप हमारा ही है तो जाओ अंदर, आपका नंबर है 59, आप अंदर जा सकते हो, ठीक है। आपका नंबर 59 है, आप अंदर जा सकते हो, फिर 59 वाला जो रूम है उसमें जाओ और जो आपको करना है वहां पर कर सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर इन, इनका क्या बचा, यहाँ पर इनका टाइम बचा, ठीक है, डेटाबेस क्वेरी बची, मतलब जब आप डेटाबेस में जाओगे चेक करोगे क्या ये आईडी हमारे पास है या नहीं है, वो टाइम बचा। बस आपने क्या किया, उस कार्ड को ही वेरीफाई कर लिया, उस टोकन को ही वेरीफाई कर लिया कि क्या ये हमारा टोकन है भी या नहीं। अगर हमारा टोकन है तब आगे बढ़ो, वरना मत बढ़ो, ठीक है। तो यहां पर आपकी टाइम बचता है, स्पेस बचता है, ठीक है। तो यही काम हमारा करता है JWT, ठीक है। क्या करता है JWT, हमारा यही काम करता है। पेन चेंज कर ले, एक ही पेन को बार बार यूज करते रहते हैं तो अच्छा ही लगता है। ये समझ आ गया आपको कि JWT कैसे काम कर रहा है। अब JWT को मैं आपको लाइव एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ, ठीक है। तो यही ऑथेंटिकेशन। अब जब भी आप क्या करोगे, जब भी आप लॉगिन करवाओगे ना ऐसे, जो जैसे कि जो हमारा जो बैकएंड है, ठीक है, ये क्लाइंट है मान लो, ठीक है, और ये हमारे वाले बैकएंड पे काम कर रहा है, जो यूआरएल का शॉर्टनर है ना उस पे काम कर रहा है, ठीक है, शॉर्टनर। उसने यहाँ पर लॉगिन किया, हमने लॉगिन सिस्टम बनाया, तो ये हमारे सर्वर पे जाएगा, यहाँ पर हमारा सर्वर है, ठीक है। सर्वर क्या करेगा, जो ये टोकन भेजेगा ना साथ में टोकन, ठीक है, ये जो टोकन है, ये टोकन, ये टोकन पहले यहाँ आएगा, ठीक है। हमारे पास एक सीक्रेट की होगी, क्या होगी, एक सीक्रेट की, जिससे ये टोकन डिकोड हो सकता है, वो सिर्फ हमारे पास होगी, ठीक है। डिकोड और एनकोड हम ही करते हैं इस सीक्रेट की से। ये सीक्रेट की आपकी होगी, जो भी आप रखना चाहो, कुछ secure और स्ट्रोंग होती है ये की, कोई जल्दी से गैस ना कर पाए, ठीक है। तो ऐसी की होनी चाहिए ये। फिर आप टोकन को बनाओगे, कैसे बनाओगे, इस सीक्रेट की से, इस सीक्रेट की का यूज करोगे आप, और JWT एक लाइब्रेरी है, उसको कहोगे ये ले सीक्रेट की, और, और ये जो टोकन इसने दिया है यूजर ने, ये ले टोकन, ठीक है, ये अब वेरीफाई करके बता क्या ये मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो ये बताएगा आपको ये मैच नहीं कर रहे, अगर नहीं कर रहे तो आप इसी रिक्वेस्ट को यहीं से एरर के थ्रू सेंड कर दोगे कि टोकन आपका इनवैलिड है। और अगर मैच कर गए हैं तो वहां से डेटा निकल ही आएगा, एक यूजर की आईडी, ईमेल वगैरह जो भी आप निकालना चाहो वो निकल के आ जाएगा। उससे आप डेटाबेस में क्वेरी कर सकते हो कि भाई इस आईडी से जो भी यूजर है ना, इस आईडी से जो भी यूजर है उसकी डिटेल दे दे, फिर आप आगे का काम कर सकते हो। ये सभी हम करेंगे कोड के अंदर लाइव, पर पहले आपको बताना था कि authentication काम कैसे करता है, इस तरीके से करता है, ठीक है। अब ये जो आपकी की है, ये जो आपका टोकन बना है ना, अब ये कहीं ना कहीं सेव हो जाता है। इसको भेजने के कुछ तरीके होते हैं, ठीक है। ये तो आपका authentication हो गया, ठीक है, ये तो हो गया आपका authentication, ठीक है। अब ये जो टोकन बना है इसके भी कई सारे तरीके होते हैं भेजने के, कई सारे क्या दो ही तरीके हैं मेन तो। एक तो cookies, क्या cookies, अब cookies के बारे में बात करेंगे। दूसरा है रेस्पॉन्स, क्या रेस्पॉन्स में, ओके। तो दो तरीके क्यों हैं, वैसे तो आप रेस्पॉन्स से भी सारा काम कर सकते हो, बिल्कुल ऑल वर्क कर सकते हो। cookies की क्यों जरूरत पड़ी बताऊंगा, कहां पर यूज होती है वो भी बताऊंगा। रेस्पॉन्स की क्यों जरूरत पड़ती है, वहां जहां पर cookies काम नहीं करती वहां रेस्पॉन्स काम करते हैं, पर जहां रेस्पॉन्स काम करते हैं वहां cookies काम करे वो जरूरी नहीं है। पर रिस्पॉन्स हर जगह काम करेंगे, cookies हर जगह काम नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी और कहाँ करेगी, ये सब भी बात करते हैं अभी। तो सबसे पहले authentication का मतलब समझ आया। authentication का मतलब है आपके ब्राउजर के अंदर एक टोकन सेव हो गया, एक टोकन सेव हो गया कि जब भी आप रिक्वेस्ट करोगे, जब भी आप फेसबुक की पोस्ट लेके आओगे, जब भी आप कोई पोस्ट करोगे, तो जब आप लिखते हो ना फेसबुक पे भी मेरे को ये पोस्ट करनी है, तो जब आप पोस्ट की डिटेल लिखते हो, वहाँ पे फोटो डालते हो, और जब आप सेंड पे क्लिक करते हो तो क्या करते हैं वो फेसबुक से एक रिक्वेस्ट जाती है, उस रिक्वेस्ट की बॉडी में डेटा होता है आपका, ये पोस्ट की डिटेल है, ये पोस्ट की फोटोज हैं, ये लो और पोस्ट कर दो। लेकिन उसके साथ साथ टोकन भी जाता है रिक्वेस्ट के साथ। हाँ जी, वो टोकन आप बॉडी में भी भेज सकते हो, वो टोकन आप हेडर में भी भेज सकते हो, वो टोकन आप cookies में भी भेज सकते हो, वो टोकन आप कैसे भेजो, वो टोकन जाएगा वहां पर और वहां पर उस टोकन को वेरीफाई करा जाएगा। अगर टोकन वेरीफाई होता है तभी वो पोस्ट आपकी सक्सेसफुल होगी, वरना आपको लॉग आउट कर दिया जाएगा उसी टाइम। अब लॉग आउट कैसे करते हैं वो भी बताऊंगा आपको, लॉग आउट कैसे काम करता है। लॉग आउट वैसे तो बता देता हूँ कि जो टोकन आपके ब्राउजर में सेव हुआ है ना, उसको डिलीट कर देंगे तो वो आपका लॉग आउट है। हाँ जी, बस इतना ही है। और अगर उन्होंने डेटाबेस में टोकन सेव कर रखा है तो उसको वहां से भी डिलीट कर देंगे, तो वही आपका रियलिटी में लॉग आउट। फिर आप कोई भी रिक्वेस्ट करते हो ना तो आपका ना जो टोकन है वो साथ नहीं जाता और वो जो रिक्वेस्ट है वहां पे सर्वर कैंसिल कर देता है और कोई भी डिटेल आपके पास नहीं आती, वही आपका लॉग आउट होता है। लॉगिन का मतलब होता है टोकन आपके कंप्यूटर में सेव है, उससे आप चीजों को एक्सेस कर रहे हो। देखो सभी चीज करेंगे, लाइव करेंगे, ठीक है। तो अब cookies देख लेते हैं। कुकी से आप क्या समझते हो? एक गोल सा बिस्कुट और उसके अंदर कुछ दाने दाने से होते हैं ना, तो यही है cookies. आप कितनी भी cookies बना सकते हो एक ब्राउजर के अंदर, ठीक है। और हाँ, एक चीज और बता दूं, cookies जो है ना आप बैकएंड में बनाते हो, ठीक है। cookies आप बैकएंड में बना के सेंड करते हो। cookies का फायदा क्या है कि cookies आपको ना हैंडल नहीं करनी पड़ती। सिर्फ बैक एंड में आप क्या करोगे, कुकी बनाओगे और फ्रंट एंड में भेज दोगे, ठीक है। तो फ्रंट एंड में ऑटोमेटिकली जाके ब्राउजर में सेव हो जाएगी कुकी, और जब आप वापस लोगे ना, किसी भी तरीके से रिक्वेस्ट को वापस लोगे, कोई भी रिक्वेस्ट हो, उसके साथ अपने आप जुड़ के आएगी कुकी, आपको कोई भी झंझट नहीं करना पड़ेगा। ये फायदा है cookies का। बट इसका एक लिमिटेशन है कि ये सिर्फ और सिर्फ ब्राउजर पे काम करती है। किसी भी टाइप का ब्राउजर हो, मोबाइल का, कंप्यूटर का, लिनक्स का, किसी भी ओएस का, किसी भी चीज का ब्राउजर हो, कुकी सिर्फ वहीं काम करेगी, ठीक है। तो आप कुकी बना सकते हो किसी भी नाम से। जैसे मान लो मैंने ये कुकी बना दी यूजर के नाम से कि भी यूजर की डिटेल इस कुकी में होगी। तो इस कुकी के अंदर क्या होगा, तो है ना ये काले काले से कुकी के अंदर, बिस्कुट के अंदर, चॉकलेट के दाने से, उनको आप डेटा मान सकते हो। जैसे कि एक डेटा है अपना आईडी, ठीक है, यूजर की आईडी या फिर नेम वगैरह कुछ भी है, वो एक, एक में है टोकन, जो टोकन जनरेट किया था हमने, JWT token है ना, और बाकी में आपको कुछ रखना है तो ठीक है, वरना नहीं। ऐसे आप कितनी भी cookies और उनके अंदर कितना भी डेटा रख सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। बस आपको मैं बता रहा हूँ कि भाई ऐसे मान सकते हो आप कुकी को, ठीक है। और कुछ नहीं है cookies, बस यही है कि आप बैक एंड से कुछ डेटा भेजते हो और वो ब्राउजर अपने आप ही सेव कर लेता है अपने अंदर, और जब भी कोई बैक एंड पे रिक्वेस्ट आएगी, गेट हो, पोस्ट हो, पुट हो, कोई भी रिक्वेस्ट हो, cookies उसके साथ चल देगी अपने आप ही, अपने आप ही चल देगी। आपको ना तो भेजने की जरूरत ना आपको कहने की जरूरत, कुकी साथ ही चलेगी उसके, ठीक है। तो ये है cookies का फायदा। बट लिमिटेशन क्या है, only work in browser, only work in browser, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोनों चीजें आपको सेट करनी पड़ती हैं, दोनों तरीके से आपको टोकन भेजने पड़ेंगे, कुकी से भी और रिस्पॉन्स से भी। क्यों? देखो, तो जब आप बैकएंड बनाते हो ना, तो आपको ये सोच के थोड़ी बनाना है कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ वेब एप्लीकेशन के लिए बैकएंड बनाना है या फिर सिर्फ इसी चीज़ के लिए बनाना है, ये चीज़ नहीं सोचते ना आप। आप सोचते हो कि भाई मेरे को बैकएंड बनाना है और ये बैकएंड जरूरी नहीं है कि भाई सिर्फ वेबसाइट पे ही काम करे। मैं चाहता हूँ इसी बैकएंड को मैं अपनी एंड्रॉयड एप्लीकेशन से भी एक्सेस कर पाऊँ और मैं इस बैकएंड को मैं अपनी विंडो एप्लीकेशन से भी एक्सेस कर पाऊँ, लिनक्स एप्लीकेशन से भी एक्सेस कर पाऊँ या किसी भी टाइप की एप्लीकेशन से एक्सेस कर पाऊँ। तो वहां पर हमारा रिस्पॉन्स काम आता है, ठीक है। हम रिस्पॉन्स के थ्रू टोकन भेजेंगे। अब रिस्पॉन्स के थ्रू कैसे भेजेंगे? अरे जैसे डेटा भेजते हैं, सिंपल सी बात है। आप एक बार बैकएंड का स्ट्रक्चर सेटअप कर लो कि मैं टोकन इस तरीके से एक्सेप्ट करूंगा भाई, साफ सीधी बात है, मेरे को टोकन चाहिए तो इस तरीके से चाहिए, बस। अगर इस तरीके से मेरे को टोकन दोगे तो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा। सबसे पहले आपने एक कंडीशन रख दी कि भाई cookies से अगर टोकन मिलता है तो मैं ले लेता हूं, ठीक है। और अगर cookies से टोकन नहीं मिलता तो आप रिस्पॉन्स में भी टोकन भेज सकते हो, चाहे वो आप बॉडी में भेजो, कहीं पर भी भेजो, नॉर्मल जैसे भेजते हैं ना इस तरीके से, ठीक है। तो वो आपकी चॉइस है। वैसे एक स्टैंडर्ड होता है टोकन भेजने का, हाँ जी एक स्टैंडर्ड होता है टोकन भेजने का। वो स्टैंडर्ड है कि आप एक हेडर भेज सकते हो, हेडर, और हेडर के अंदर जो हेडर फील्ड होती है अपनी, उसके अंदर ये पूरा एक ऑब्जेक्ट होता है, तो उसके अंदर आप किसी भी नाम से भेज सकते हो कि जैसे कि एक्स और टोकन, ठीक है। और ये मैंने आपको बता ही रखा कि एक्स क्यों लगाते हैं, जब आप अपनी खुद की फील्ड कोई बनाते हो भेजते टाइम तो टोकन, और उसमें आप अपना टोकन भेज सकते हो, जो भी आपका one two three X Y Z जो भी जितना ही बड़ा आपका टोकन हो पूरा भेज सकते हो। लेकिन ये आप जब करोगे जब आप अपने कस्टम टोकन भेज रहे होगे। जब आप JWT को भेजते हो तो भी आप ऐसे कर सकते हो और ऐसे वेरीफाई भी कर सकते हो बैकएंड में कि वो टोकन सही है या गलत है। लेकिन एक स्टैंडर्ड वे होता है कि हेडर के अंदर ऑलरेडी एक फील्ड मौजूद होती है, ऑथोराइजेशन। क्या ऑथोराइजेशन, हाँ जी, उस फील्ड की जो की होती है वहां पर हम टोकन लिखते हैं ऐसे बियरर करके, ठीक है, बियरर, और फिर आपका टोकन आता है, ठीक है। ये पूरी एक स्ट्रिंग होती है, पूरी स्ट्रिंग होती है, पहले बियरर लिखेंगे और फिर टोकन लिखेंगे। अब बियरर क्या है, एक टोकन का टाइप है कि भाई ये जो टोकन भेज रहा हूं ना मैं, ये बियरर टाइप का टोकन है। बियरर मतलब कि जो बियर करता हो, ठीक है, जिसको एक्सेस देनी है, मतलब कि अगर किसी ने तो बियरर टोकन भेजा है तो मतलब कि उसको एक्सेस दे दो, वो ओरिजिनल बंदा है, ओरिजिनल है वो, टोटली साफ सीधी बात है, ये ओरिजिनल है और उसको कंप्लीट एक्सेस दे दी जाए, ठीक है। तो अभी मैं आपको ब्राउजर पे लेके चलता हूँ और वहां पर इनकी और डिटेल बताता हूँ अच्छे से। फायरफॉक्स पे चलेंगे हम यहाँ पर और फायरफॉक्स को ओपन होने देते हैं एक बार। यहाँ पर लिखते हैं कुकीज़ इन एक्सप्रेस, ठीक है, ये आप लिखो कुकीज़, एक सेकेंड क्या हो गया ये, कुकीज़ इन एक्सप्रेस, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा कुकी पार्सर मिडलवेयर। नहीं, कुकी पार्सर नहीं चाहिए हमको, हमको सिर्फ कुकीज़ की डिटेल देखनी है, जैसे कि cookie session middleware, cookie parser नहीं, एक्सप्रेस जेएस पे चलते हैं हम एक बार, एक्सप्रेस जेएस डॉट कॉम पे जाएंगे और यहाँ पर हम कुकीज़ के बारे में सर्च कर सकते हैं, कुकी, और कुकीज़ में जाएंगे, ये रही कुकी, ठीक है। जब हम कुकी भेजते हैं ना तो कैसे भेजते हैं, जो हमारे पास आर ई एस जो होता है ना, रिस्पॉन्स वाला जो ऑब्जेक्ट होता है अपने फंक्शंस में, तो हम उस पर क्या करते हैं, आर ई एस डॉट कुकीज लगाते हैं हम ऐसे, R E S dot cookie, और फिर उस कुकी का नाम रखते हैं एक, ठीक है, उस कुकी का नाम रखते हैं एक, उसके अंदर डेटा रखते हैं कि क्या आपको डेटा रखना है, और उसका डोमेन वगैरह और उसकी एक्सपायरी डेट वगैरह सेटअप करते हैं ऐसे, ठीक है, कि भाई डोमेन सेट करना कि भाई इसी डोमेन पे ये काम करनी चाहिए, या फिर अगर आपको एक्सपायरी डेट सेट करना है, या फिर आपको एच टी टी पी ओनली रखना है, secure रखनी है कुकी, तो ये सब आप यहाँ पे अपने कस्टम ऑप्शन सेट कर सकते हो। और ऑप्शन क्या क्या है यहाँ पे आप देख ही सकते हो, जैसे कि डोमेन सेट कर सकते हो कि भाई आप लॉगिन करवा लो अपनी वेबसाइट में और एक नई कुकी जनरेट करवा दो किसी और डोमेन की, किसी और डोमेन की, तो वो भी आप कर सकते हो। मतलब आप एक साइट पर लॉगिन कर रहे हो और आपने टोकन बनाया किसी दूसरी साइट का और आप वहां पर भी अपने आप लॉगिन हो जाओगे जब आप जाओगे तो। हाँ, ये काम भी आप कर सकते हो, ठीक है। एक्सपायरी डेट वगैरह भेज सकते हो और एच टी टी पी ओनली भेज सकते हो, जो कि एक फ्लैग है जो कि accessible only by the web server, कि भाई सिर्फ और सिर्फ वेब सर्वर के थ्रू ही एक्सेस हो पाए अगर आप एच टी टी पी ओनली कर दोगे तो। मैक्स एज का मतलब है कि भाई कितनी उसकी एज रखनी है वो आप यहाँ पर रख सकते हो, ठीक है। पाथ, पाथ भी आप दे सकते हो, भाई डिफॉल्ट पाथ वैसे तो होम पेज होता है, बाकी पूरा पाथ चाहो तो आप वो भी दे सकते हो, ठीक है। secure अगर आप ट्रू कर दोगे तो secure से क्या होगा, ये ओनली वर्क करेगी एच टी टी पी पे, HTTP पे ये काम नहीं करेगी, जाएगी नहीं, ठीक है। सेम साइट में बुलियन वगैरह भी दे सकते हो। तो इनके बारे में आप एक बार खुद पढ़ो, रिसर्च करो, ठीक है। जब cookies आपसे करवाऊंगा मैं, अभी तो ये तो ओवरव्यू है बस, ठीक है। तो जब आपसे करवाऊंगा तब आपसे इनके बारे में अच्छे से बात करूंगा, ओके। अब बात करता हूं ऑथोराइजेशन की। तो जैसे ऑथोराइजेशन जो हेडर होता है उसके बारे में बात करें तो हेडर ऑथोराइजेशन, ठीक है। तो ऑथोराइजेशन हेडर के बारे में अगर आप जानोगे यहाँ पर, तो ऑथोराइजेशन क्या हेडर होता है जो कि आपको टोकन वगैरह और प्रोटेक्टेड रिसोर्स जो कि है आपको प्रोटेक्ट रखना है उसको भेजने में काम आता है, ठीक है। यहाँ पर हम टोकन वगैरह भेज सकते हैं और यहाँ पर आप बियरर टोकन, ज्यादातर बियरर टोकन भेजोगे, ज्यादातर बियरर टोकन भेजोगे और बाकी और भी चीजें भेजी जाती है जैसे कि बेसिक और फिर बेसिक authentication है तो बेसिक और उसके क्रेडेंशियल्स जो भी हैं। पहले तो आपका ऑथोराइजेशन इस टाइप का हेडर है, ठीक है। उसके बाद आपको स्कीम लिखनी है कि किस टाइप की स्कीम आप भेज रहे हो और क्या भेज रहे हो, फिर वो लिखना है, ठीक है। तो जैसे कि इसने यहाँ पर डाइजेस्ट लिखा है और काफी सारी चीज यहाँ पर भेज दी। तो ये जब डाइजेस्ट के बारे में कभी बात करेंगे तभी बात करेंगे। और अगर आपको बियरर के बारे में दिखाऊं मैं, बियरर है यहाँ पर, तो ये बेसिक है, जैसे कि ये यहाँ बेसिक की जगह आपको लिखना बियरर और फिर आपका टोकन आएगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर बियरर भी लिखते हैं, बियरर टोकन। तो यहाँ पर आप बियरर पे जाओगे, MDN की पे नहीं है क्या, चलो कोई बात नहीं, आपको लेके चलता हूँ J W T dot I O पे, JWT, और यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पे J W T dot I O website आ गई है, इस पे चलते हैं। ये है हमारी JWT की वेबसाइट, ये कंप्लीट JWT की वेबसाइट है। यहाँ से आप टोकन रख के डेटा वगैरह निकाल सकते हो। मैंने आपको कहा था कि तीन चीजें होती हैं, एक सेक्शन ये है और एक सेक्शन ये है और एक सेक्शन ये है। ये तीन सेक्शन होते हैं JWT token के अंदर। तो पहला सेक्शन मैंने आपको बताया, ठीक है, एक एल्गोरिथम टोकन टाइप की भी किस टाइप का टोकन है, ये JWT type token है और इस पे ये वाली की, ये वाली एल्गो लगी हुई है, ठीक है, SH two fifty six, ठीक है। और एल्गो तो अलग-अलग लगी होती हैं, ठीक है। उसके बाद है डेटा, यहाँ पर होता है डेटा, जो भी आप किस तरीके से डेटा भेजोगे, ये आपका डेटा, ठीक है। और जैसे आप यहाँ पर डेटा को चेंज करोगे तो डेटा के साथ साथ आपका ये जो टोकन है जो मैंने सेलेक्ट कर रखा वो भी चेंज हो जाएगा। देखो इसको मिटाता हूँ तो देखो डेटा चेंज हो रहा है, टोकन चेंज हो रहा है बीच का, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ये वेरीफाई सिग्नेचर। यहाँ पर आपका एक सीक्रेट की होती है जो भी आप यहाँ पर रखना चाहो, ठीक है। ये आपकी एक सीक्रेट की है। अगर आपके पास सीक्रेट की नहीं है तो आप क्या करोगे, आप टोकन को नहीं देख सकते, ठीक है। एक काम करते हैं, एक टोकन को लेके आते हैं, ठीक है। एक टोकन कोई अगर दे देख, देखते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल JWT token, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल देखते हैं JWT token का, अगर कोई दे दे हमको टोकन बना के तो हम देख लेंगे यहाँ पर। तो ये पेलोड है एनकोडेड टू, और टोकन कहाँ है, टोकन ये शायद एक टोकन है, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर मैं पेस्ट करके देखता हूँ तो देखो यहाँ पर कितनी सारी चीज़ आ गई है। देखो यहाँ पर आप पब्लिक की लिखो, यहाँ पर आपको पूरा का पूरा डेटा मिल रहा है कि क्लाइंट का नाम क्या है और सब कुछ आपको डेटा मिलेगा। ये आपको टाइप मिलेगा किस टाइप की की है, ये कौन कौन सी इसके अंदर एल्गो लगाई गई है। तो जो मर्जी आप एल्गो यूज़ कर सकते हो, जो आपका मन करे, ठीक है। जो जो इसमें JWT में अवेलेबल है।
ये देखो कितनी सारी एल्गोरिदम यहाँ पर अवेलेबल है, आप इनमें से किसी को भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी JWT की पूरी की पूरी वेबसाइट है। यहाँ पर अगर आप इंट्रोडक्शन में जाओगे तो यहाँ पर आप जाओगे तो इसके बारे में और पढ़ सकते हो कि किस किस तरीके से काम आता है और इसके अंदर कौन कौन से होते हैं। एक हेडर होता है, एक पेलोड होता है और एक सिग्नेचर होती है, ठीक है। तीन फील्ड होती हैं, पहली फील्ड, दूसरी फील्ड और तीसरी फील्ड, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। हाँ, इनके नाम आप यहाँ से पढ़ सकते हो। पहली फील्ड को कहते हैं हेडर, कि भाई उसके अंदर जो टोकन है वो कौन सी एल्गोरिदम का है और कौन से टाइप का है, ठीक है। दूसरा होता है पेलोड। पेलोड एक खतरनाक सा नाम है डेटा का, डेटा बोलते हैं इसको, ठीक है, अगर आपको नहीं पता तो। बाकी जो थर्ड ऑप्शन है वो होता है सिग्नेचर, जिससे आप वेरीफाई करते हो कि हाँ ये मेरा ही है, ठीक है। उसके बाद आप अपना टोकन भेज देते हो। कैसे भेजोगे, देखो मैंने आपको बता ही रखा है, ऑथराइजेशन में बियरर लगाओगे और आप यहाँ पर आप टोकन भेज दोगे। तो इस तरीके से आप भेजते हो, ठीक है। तो और एक और मैं एक्सटेंशन बताता हूँ आपको। आपका जो, जो भी ब्राउजर है ना, जो भी ब्राउजर है वहाँ पर आप जाओ और एक्सटेंशन के अंदर आप क्या करो, वहाँ पर एक नया एक्सटेंशन इंस्टॉल करो जो कि है कुकी एडिटर। cookies, cookies लिख दो तो यहाँ पर आपका हो जाएगा स्टार्ट सर्च। ये कुकीज़ एडिटर पाएगा एक, वहाँ पर आपका क्रोम में भी पाएगा और ये फायरफॉक्स में भी है, सारे ब्राउजर्स में मिलेगा लगभग ये। आप ये इंस्टॉल कर लो। तो ये जब आप इंस्टॉल कर लोगे और उसको ऐड कर लो, और जब भी आप किसी वेबसाइट पे जाओगे ना तो आप cookies दे सक-, देख सकते हो। यहाँ पर एक्सटेंशन पे क्लिक करो और कुकी एडिटर पे क्लिक कर दो, तो इसके अंदर ये सारी cookies हैं अभी, ठीक है। इस कुकी का नाम ये है और इसकी वैल्यू ये है, इसकी वैल्यू ये है। हम भी ऐसे कुकी सेव करेंगे अपनी, ठीक है। एक कुकी बनेगी अपनी भी और वो यहाँ पर नजर आएगी। हाँ, हम इसके अंदर वो कुकी देख भी पाएंगे और छेड़ भी पाएंगे। वैसे आप डायरेक्ट छेड़ नहीं सकते किसी भी कुकी को बिना एक्सटेंशन वगैरह के, तो पर आप यहाँ पर छेड़ पाओगे उस कुकी को, ठीक है। आप एक्स्ट्रा कुकी यहाँ पर ऐड भी कर सकते हो। तो कैसे भेजनी है वो हम कोड करते टाइम देखेंगे। और बस आज की वीडियो इतनी थी, आपको ऑथेंटिकेशन समझाना था कि क्या होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे सारा, हम एक पूरा का पूरा यूजर मॉडल बनाएंगे और उसके अंदर एक्सेस टोकन, रिफ्रेश टोकन के बारे में बात करेंगे कि दोनों टोकन होते क्या हैं। होते दोनों JWT token ही है, पर इनको यूज करना देखेंगे, इनके यूज केस देखेंगे कि कहाँ पर कौन सा टोकन यूज करते हैं, कैसे JWT token का यूज करना है हमको, किस तरीके से cookies के थ्रू आगे भेजना है, किस तरीके से लॉगिन प्रोसेस हम करेंगे, ये सब भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो टोटली JWT के ऊपर है और cookies की प्रैक्टिकल के ऊपर है कि cookies रियलिटी में हम कैसे भेजेंगे, ठीक है। और रिस्पॉन्स वाला तरीका भी देखेंगे हम कि रिस्पॉन्स से कैसे लॉगिन किया जाए और cookies से कैसे किया जाए। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो गाइस लाइक जरूर करना, स्मैश that like button और शेयर करो इस वीडियो को जितना हो सके। देखो सब्सक्राइबर और शेयरिंग बहुत कम हो रखी है, हाँ जी बहुत कम हो रखी है और इसके बिना काम नहीं चलेगा। जितना शेयर करोगे उतना आपके लिए भी फायदा है, मेरे लिए भी फायदा है। मेरा फायदा आपको पता ही है, जितनी ज़्यादा व्यूज़ होंगे उतनी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी और इतनी अच्छी क्वालिटी की, उतनी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेके आ पाऊंगा और उतनी जल्दी लेके आ पाऊंगा, ठीक है। तो जितना जल्दी आप मेरी हेल्प करोगे उतनी जल्दी मैं आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है। और ऐसे कोर्सेज आपको बहुत ही कम मिलेंगे यूट्यूब पर जो इतनी डिटेल में आपको सिखा रहे हो कुछ, और with practical, with problem and then their solution. मैं ऐसा नहीं कहता कि नहीं मिलेंगे, पर बहुत ही कम मिलेंगे, खासकर हिंदी में। तो होप आपको मजा आया होगा। तो गाइस शेयर करो, जो जो सोशल मीडिया आपके पास है सब पे शेयर कर दो वीडियो को, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो, सिर्फ डाउट कमेंट नहीं करने, वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करना, और बीच में क्वेश्चन पूछता हूँ ना तो वो भी कमेंट किया करो। Bye bye, see you in next video.